नमस्ते दोस्तों, जोहार। मैं निमेश सर आप सभी का Abhishek Chakraborty यूट्यूब चैनल में हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों 25 मार्च को जो एग्जाम होने वाला Sociology यानी समाजशास्त्र, उसको लेकर बहुत सारे वीडियोस अपलोड हो चुके हैं, उसका प्लेलिस्ट भी बना दिया गया, आप लोग चैनल पर देख सकते हैं। ये जो क्वेश्चन है दोस्तों, ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि Sociology यानी समाजशास्त्र में किस टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। चलिए बैक टू बैक क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। अगर आप लोग चैनल पर पहली बार, पहली बार आए तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और चलिए देखते हैं एक एक करके क्वेश्चन को। क्वेश्चन नंबर वन आप लोग देख सकते हैं दोस्तों, क्वेश्चन में क्या पूछा गया कि हिंदू विवाह कानून कब बना था। आप सभी को पता है दोस्तों हिंदू विवाह कानून कब बना था, 1955 में, यानी ऑप्शन जो टू है वो करेक्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर टू देख सकते हैं क्या पूछा गया क्वेश्चन नंबर टू में कि भारत में पहली बार किस वर्ष राष्ट्रीय जनसंख्या नीति घोषित की गई थी। यहां पर नई राष्ट्रीय जनसंख्या नीति नहीं पूछा गया है, यहां पर पूछा गया कि भारत में पहली बार किस वर्ष राष्ट्रीय जनसंख्या नीति घोषित की गई थी। तो याद रखिए दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ छिहत्तर यानी 1976 में, याद रखिएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के बढ़ते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर थ्री देख सकते हैं दोस्तों। क्वेश्चन नंबर थ्री में क्या पूछा गया है, पूछा गया है कि निम्न में से किसे प्रजातंत्र का चौथा स्तंभ कहा जाता है। और आप सभी को पता है दोस्तों प्रजातंत्र का चौथा स्तंभ किसे कहा जाता है दोस्तों, जनसंचार को। ये बात आप लोग को पता है, ऑप्शन जो वन है वो करेक्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर फोर देख सकते हैं दोस्तों। क्वेश्चन नंबर फोर में क्या पूछा गया, पूछा गया कि ग्रामीण समाज की कौन सी विशेषता है। मैंने आप लोगों को ऑलरेडी बता दिया दोस्तों, ग्रामीण सभ्यता जो है दोस्तों, ग्रामीण समाज वो कृषि प्रधान समाज होता है, तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा कृषि व्यवसाय। इन लोगों का मुख्य व्यवसाय क्या होता है, कृषि। तो ग्रामीण समाज की कौन सी विशेषता प्रमुख है दोस्तों, कृषि व्यवसाय, ठीक है, याद करके जाइएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर फाइव। ये क्वेश्चन मेरा कराया हुआ क्वेश्चन है, देख सकते हैं क्या पूछा गया है कि उदार राष्ट्रीयता का काल है। मैंने बताया था इसके लिए ट्रिक, कांग्रेस की स्थापना और बंगाल का विभाजन, इसको याद करके जाइएगा। तो अठारह सौ पचासी से उन्नीस सौ पांच याद करके जाइएगा, ऑप्शन जो वन है वो करेक्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या पूछा गया क्वेश्चन नंबर सिक्स में देख सकते हैं दोस्तों, जनांकिकी शब्द किस भाषा से लिया गया है। देखिए जनसंख्या अध्ययन को जनांकिकी कहा जाता है, लेकिन यहां पर क्वेश्चन पूछ दिया है कि जनांकिकी जो शब्द है वो किस भाषा से लिया गया है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ग्रीक। ऑप्शन जो फोर है दोस्तों वो करेक्ट होगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर देख सकते हैं सेवन क्या पूछा गया है, आधुनिकीकरण जो है, आधुनिकीकरण संबंधित है। तो आधुनिकीकरण जो संबंधित है दोस्तों वो हो जाएगा ऑप्शन थ्री अर्जित परिस्थितियों से, ठीक है। आप लोग खुद से ही सॉल्व करते चलिएगा और अंत में आप लोग बताइएगा आपका फोर्टी क्वेश्चंस में कितना क्वेश्चंस राइट हुआ, ठीक है। अगर ये पेपर आप लोगों का आता तो आप लोग कितना लाते वो कमेंट में जरूर बताइएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर एट क्या पूछा गया दोस्तों कि निम्नलिखित में से किसका संबंध जनसंख्या के स्वयं समायोजन चक्र से, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों एडम स्मिथ। ऑप्शन जो वन है वो करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन देख सकते हो दोस्तों। क्वेश्चन नंबर नाइन में क्या पूछा गया है कि उपनिवेशवाद का संबंध है। तो उपनिवेशवाद का संबंध आप सभी को पता है दोस्तों किससे है, साम्राज्यवाद से है। ऑप्शन जो फोर है दोस्तों वो करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर टेन देख सकते हो दोस्तों क्वेश्चन नंबर टेन में क्या पूछा गया है कि जनसंख्या की दृष्टि से भारत का विश्व में कौन सा स्थान है। आप सभी को बता दें दोस्तों जनसंख्या की दृष्टि से भारत का स्थान जो जो है वो दूसरा है। चलिए आप लोग कमेंट बताइएगा जनसंख्या की दृष्टि से विश्व में पहला स्थान किसे प्राप्त है, ठीक है, ये आप लोग कमेंट में बताइएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर इलेवन। देख सकते हो क्वेश्चन नंबर इलेवन में क्या पूछा गया है कि समाज का निर्माण निम्न में से किससे होता है। तो समाज का निर्माण दोस्तों व्यक्तियों से भी होता है, संस्था से भी होता है और सामाजिक संबंधों से तो जानते ही समाज का निर्माण होता है। यहाँ पर तीनों का तीनों करेक्ट लग रहा है, यानी इसका ऑप्शन जो है option four is the correct answer, all of these, इनमें से सभी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व। क्या है क्वेश्चन देख सकते हैं कि हरित क्रांति किस राज्य में ज्यादा सफल रहा। तो हरित क्रांति सबसे ज्यादा अगर सफल रहा तो वो पंजाब में। और किस फसल की उत्पत्ति ज्यादा हुई थी दोस्तों आप सभी को पता है गेहूं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर थर्टीन। देख सकते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन में क्या पूछा गया है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों क्वेश्चन नंबर थर्टीन कि मेघा पाटकर निम्न में से किस आंदोलन से जुड़ी हुई है, ये मैंने बता दिया, ठीक है। देखिए इस चैनल के माध्यम से टॉप हंड्रेड MCQ क्वेश्चंस दिया गया है, बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है, वो देख लीजिएगा। सेट वन भी दिया गया है, सेट टू भी दिया गया है, प्लेलिस्ट में मिल जाएगा आप लोगों को, ठीक है। ये जो है दोस्तों प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है। तो मेघा पाटकर निम्न में से किस आंदोलन से जुड़ी है आप सभी को पता है, पर्यावरण संबंधी आंदोलन से जुड़ी हुई है, यानी ऑप्शन जो टू है वो करेक्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर फोर्टीन। क्या है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन कि भारतीय समुदाय की कौन सी सर्वप्रथम विशेषता है। देखिए सर्वप्रथम व्यवस्था विशेषता पूछा है तो भारतीय समुदाय की सबसे पहला जो विशेषता है वो है अनेकता में एकता। ऑप्शन जो थ्री है दोस्तों वो याद करके जाइएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ेंगे हम लोग दोस्तों क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन। देख सकते हो दोस्तों क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन में क्या पूछा गया है कि औद्योगिकरण के परिणाम स्वरूप शहरों में किस तरह का प्रदूषण उत्पन्न होता है। औद्योगिकरण दोस्तों इंडस्ट्रियलाइजेशन, यानी इंडस्ट्री का बोलबाला, यानी उद्योग का बोलबाला, जहां पूरा फैक्ट्री लगता है, पूरा उद्योग लगता है, वहां एयर पोल्यूशन तो देखने को मिलेगा ही, साथ ही साथ जल प्रदूषण भी देखने को मिलेगा और मशीन वगैरह की वजह से वो साउंड पॉल्यूशन भी करेगा, यानी ध्वनि प्रदूषण भी करेगा। यानी तीनों का तीनों दोस्तों, यानी ऑल ऑफ these, इनमें से सभी। चलिए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन के बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन। देख सकते हो दोस्तों क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन में क्या पूछा गया है, पूछा गया है कि सामाजिक परिवर्तन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। तो सामाजिक परिवर्तन तो देख सकते हैं, टीवी खोलिएगा तो समाज परिवर्तन हो जाएगा, न्यूज चैनल वगैरह वगैरह, और समाचार पत्र से भी और रेडियो से भी, तीनों का तीनों दोस्तों, ये तीनों का तीनों महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं, समाज में परिवर्तन कर डालते हैं, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑल ऑफ these, इनमें से सभी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सेवनटीन। देख सकते हो दोस्तों क्वेश्चन नंबर सेवनटीन जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये इतिहास वाले भी जानते होंगे और पॉलिटिकल साइंस वाले भी जानते हैं कि असहयोग जो आंदोलन है उसको स्टार्ट किन्होंने किया था, इन, इनका जो असहयोग आंदोलन हुआ था किसने प्रारंभ किया था, स्टार्ट किसने किया था दोस्तों आप सभी को पता है महात्मा गांधी। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन टू महात्मा गांधी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर एटीन। ये क्वेश्चन क्या है कि जनांकिकी शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया। देखिए जनांकिकी किस शब्द से लिया गया ये भी क्वेश्चन पूछा गया, और जनांकिकी शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया ये भी पूछा गया है। तो गुड लक इस तरह के याद रखिएगा। तो यहाँ पर है देखिए गुड लॉर्ड, ठीक है, यानी गुड लक नहीं गुड लॉर्ड याद करके जाइएगा। ऑप्शन जो फोर है वो करेक्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइनटीन। क्या है क्वेश्चन नंबर नाइनटीन कि निम्न में से किस आंदोलन का संबंध पर्यावरण समस्याओं से भी जुड़ा हुआ है? ये क्वेश्चन नंबर नाइनटीन में पूछा गया। तो आप सभी को पता है कौन सा आंदोलन पर्यावरण से रिलेटेड है दोस्तों, चिपको आंदोलन, ठीक है, ये याद करके जाइएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को हम लोग बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी। धर्मनिरपेक्षता का अर्थ क्या है? मैंने बताया दोस्तों भारत एक धर्मनिरपेक्ष राज्य है, ठीक है। तो धर्मनिरपेक्ष का अर्थ क्या होता है? विभिन्न धर्मों का सह अस्तित्व, ठीक है। और नेक्स्ट, अन्य धर्मों के प्रति श्रद्धा, आप सभी धर्मों के प्रति श्रद्धा रखिएगा, ठीक है। और क्या, अपना कोई धर्म ना होना, राज्य का अपना कोई भी धर्म नहीं होता है, ठीक है। भारत का जो भारत जो राज्य है दोस्तों, देखिए हम लोग जो है धर्मनिरपेक्ष राज्य यानी भारत से बिलोंग करते हैं, भारत का अपना कोई धर्म नहीं होता है, ठीक है। धर्म तो बहुत सारा है, लेकिन भारत जो है सभी धर्म को, सभी त्यौहार को मानते हैं। सभी त्यौहार में स्कूल भी छुट्टी दिया जाता है, कॉलेज में भी छुट्टी दिया जाता है, ठीक है। हम लोग सभी त्योहारों में धूमधाम से मनाते हैं। तो याद रखिएगा ये जो धर्मनिरपेक्ष राज्य है भारत, तो यहाँ पर तीनों का तीनों सही हो रहा है, तो ऑप्शन जो फोर है वो करेक्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं ट्वेंटी वन। देख सकते हो दोस्तों क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन में पूछा गया कि झारखंड राज्य की स्थापना किस वर्ष हुई है। हम सभी झारखंड के दोस्तों, झारखंड की स्थापना कब हुई है आप सभी को पता है, कब हुई दोस्तों? पंद्रह नवंबर दो हज़ार, ठीक है। पंद्रह नवंबर बहुत स्पेशल डे है दोस्तों, किनका बर्थडे है आप लोग बताइएगा, ठीक है, कमेंट में। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दो हज़ार, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू। ये Sociology के स्टूडेंट से ये क्वेश्चन पूछा जाना वाजिब है दोस्तों, ये पूछा जाना भी चाहिए कि समाजशास्त्र की स्थापना किस वर्ष हुई थी। Sociology was founded in the year, जो मेरा पिछला वीडियोस देखे वो आराम से इसका आंसर बता दीजिएगा। हुआ था कब दोस्तों? ऑप्शन जो टू है अठारह सौ अड़तीस इज द करेक्ट आंसर. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं ट्वेंटी थ्री। क्या है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री में कि राष्ट्रवाद का अर्थ है, तो राष्ट्रवाद का अर्थ क्या है यहाँ पर पूछा गया दोस्तों। तो यहाँ पर हमको एक भी सही नहीं लग रहा है, यानी ऑप्शन जो फोर है दोस्तों वो करेक्ट हो जाएगा, इनमें से कोई नहीं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं दोस्तों। क्या है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर में, किसने कहा जाति एक बंद वर्ग है? ये भी मेरा कराया हुआ क्वेश्चन है और आप सभी को पता है दोस्तों ऑप्शन जो फोर है वो करेक्ट हो जाएगा। जाति एक बंद वर्ग है यानी caste is a close class. तो आप सभी को पता है ये लाइन किसने कहा है, मजुमदार एवं मदन ने, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव। क्या है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव में, देख सकते हैं नातेदारी की कितनी श्रेणियां होती है। देखिए तीन टाइप की श्रेणियां होती है, आप लोग याद करके जाइएगा। कितनी श्रेणियां होती है दोस्तों, याद रखिए तीन टाइप की, प्राथमिक नातेदार, द्वितीय नातेदार और तृतीयक नातेदार। अगर आपसे प्रकार पूछे तो दो टाइप के प्रकार होते हैं, क्या क्या, एक रक्त संबंधी नातेदारी और एक विवाह संबंधी नातेदारी, ठीक है। दो टाइप के नातेदारी होते हैं। अगर प्रकार पूछता तो आप लोग दो टिक कीजिएगा, अगर श्रेणी पूछे तो तीन टाइप का श्रेणी होता है। यहां पर ऑप्शन जो टू है वो करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स।
निम्न में से किसको नगरीकरण बढ़ावा देता है? तो नगरीकरण किसको बढ़ावा देता है ये आपसे पूछा गया है। तो यहाँ पर 26 का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों ये हो जाएगा इनमें से सभी, ठीक है, ये भी हो जाएगा, ये भी हो जाएगा, ये भी हो जाएगा, ठीक है। तो यानी इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन फोर, इनमें से सभी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को बढ़ते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 27 देख सकते हो दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 27 में पूछा गया है कि किस समाज में सेवा विवाह का प्रचलन है। तो सेवा विवाह का प्रचलन किसमें है दोस्तों, आप सभी को पता है जनजातीय समाज में। और जनजातीय समाज आप लोगों को करके जाना ही है, बहुत क्वेश्चन यहाँ से पूछे जाते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी क्या है क्वेश्चन कि मार्गन के अनुसार नातेदारी कितने प्रकार के होते हैं। अभी जस्ट बताया दोस्तों, नातेदारी का प्रकार पूछे तो दो, श्रेणी पूछे तो तीन। यहां पर प्रकार पूछा गया तो प्रकार कितने टाइप के होते हैं दोस्तों, दो टाइप के, एक रक्त संबंधी और एक होता है विवाह संबंधी, ठीक है, याद करके जाइएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 29 क्या है क्वेश्चन नंबर 29 आप लोग देख सकते हो दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 29 में पूछा गया है कि जाति व्यवस्था है, जाति किस टाइप का व्यवस्था ये आपसे क्वेश्चन में पूछा गया है। तो जाति किस टाइप की व्यवस्था है दोस्तों, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यह एक सामाजिक संस्था है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी। देख सकते हो दोस्तों, क्वेश्चन नंबर थर्टी में क्या पूछा गया है कि निम्न में से कौन नातेदारी की रीति नहीं है। तो इसका जो करेक्ट आंसर है दोस्तों वर्गीकृत संज्ञाएं, ऑप्शन जो टू है वो करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। बाकी सब नातेदारी का रीति है, परिहार भी नातेदारी का रीति है, परिहास संबंध भी नातेदारी का रीति है और माध्यमिक संबोधन भी है नातेदारी का रीति। यानी इसका जो पूछा गया नहीं है ये आप लोग पढ़ के आइएगा, बहुत सारे बच्चे नहीं तो नहीं देख कर आते हैं, ठीक है, जिसकी वजह से उनको लगता है पूछा गया, फट से मार देता है परिहास संबंध, ठीक है। तो आप लोग यहाँ पर देखिएगा नहीं पूछा गया तो नहीं क्या हो जाएगा, वर्गीकृत संज्ञा है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर थर्टी वन। देख सकते हो दोस्तों, क्वेश्चन नंबर थर्टी वन में पूछा गया है कि धर्म में सामाजिक सिद्धांत से कौन जुड़े हुए हैं। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा दुर्खिम, ऑप्शन जो टू है वो करेक्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर थर्टी टू कि बिटलाहा परंपरा किस समाज में पाई जाती है। बिटलाहा जो परंपरा है दोस्तों वो किस समाज में पाई जाती है, आप सभी को पता है आदिम समाज में। ऑप्शन जो टू है वो करेक्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री। देख सकते हो दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वर्ग संघर्ष का सिद्धांत मैंने कराया है दोस्तों ये क्वेश्चन। वर्ग संघर्ष का जो सिद्धांत है किनका then है दोस्तों, कार्ल मार्क्स का बताया था दोस्तों, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं दोस्तों हम लोग क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर। देख सकते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर में क्या पूछा गया है कि पूछा गया आदिवासी का शाब्दिक अर्थ क्या है। आप सभी को पता है आदिवासी का शाब्दिक अर्थ क्या है दोस्तों, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों मूल निवासी, ठीक है। इसका ऑप्शन जो फोर आपको दिखाई दे रहा है वो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, आदिवासी का शाब्दिक अर्थ होता है मूल निवासी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव। क्या है क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव में आप सभी को पता है कि कृषक आंदोलन के पिता कौन है, ये मैंने कराया हुआ क्वेश्चन आप सभी को पता है, क्या हो जाएगा स्वामी सहजानंद सरस्वती, ये करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर थ्री। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स। देख सकते हो दोस्तों क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स में पूछा गया है कि अनुसूचित जनजाति को पहले किस नाम से पुकारा जाता था।
आदिवासी के नाम से पुकारा जाता था। ऑप्शन जो वन है वो करेक्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन। देख सकते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन में क्या पूछा गया है दोस्तों, कि पूछा गया है कि संस्कृतिकरण की अवधारणा किसकी देन है। आप सभी को ये क्वेश्चन मैंने करवा चुका हूं दोस्तों। ऑप्शन जो वन है M N Srinivas is the correct answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर थर्टी एट। देख सकते हो दोस्तों क्वेश्चन नंबर थर्टी एट जाति का आधार है दोस्तों। तो जाति का आधार क्या होता है? जन्म। जन्म ले लीजिए जाति डिसाइड हो जाएगा। क्या हो जाएगा? जन्म ले लीजिए जाति डिसाइड हो जाएगा, यानी जाति का आधार अगर पूछे तो जन्म जो है वो करेक्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन, परियोजना कार्य के कौन कौन से चरण है? आप सभी को पता है परियोजना जो है कार्य के कौन कौन से चरण है। ऑप्शन वन भी करेक्ट हो जाएगा, तथ्यों का संकलन भी करना करेक्ट हो जाएगा, ये भी करेक्ट हो जाएगा, यानी इसका जो करेक्ट आंसर है ऑप्शन फोर इनमें से सभी। चलिए लास्ट क्वेश्चन, अंतिम क्वेश्चन देख सकते हो दोस्तों प्रीवियस ईयर क्वेश्चन का, कि हरित क्रांति का उत्प्रेरक कौन है। ठीक है, तो हरित क्रांति जो है दोस्तों चेंज हो गया था, पूरी तरह से कंप्लीट चेंज हो गया था। इसका मूल कारण था दोस्तों नई किस्म के बीज का। इसका मूल कारण क्या था दोस्तों? नई किस्म के बीज का। ठीक है, तो ऑप्शन जो थ्री है ये करेक्ट हो जाएगा। अब चलिए ईमानदारी से आप लोग कमेंट बताइए, अगर ये क्वेश्चन आप लोग का आता तो आप लोग चालीस में कितना लाते, कमेंट बॉक्स में बताइएगा। ठीक है, और दोस्तों एक से एक हेल्पफुल वीडियोस आने वाली है, अगर आप लोग चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो कर लीजिए। ठीक है, और कमेंट बॉक्स में एक प्यारा सा कमेंट दीजिए कि ये सारे वीडियोस आपके लिए हेल्पफुल साबित हो रहा है कि नहीं, और डिमांड कीजिए, डिमांड को रखिए, देखिए पूरा करने का जो है वो मेरा काम है। ठीक है, तो चलिए अब हम लोग जो है नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। अगर आप लोग Telegram Channel पर ज्वाइन नहीं किए तो आप लोग Telegram Channel को ज्वाइन कर लीजिए। ठीक है, तो चलिए एक नए वीडियो के साथ मिलते हैं। धन्यवाद, जय हिंद, वंदे मातरम।